हाई फ्रेंट मैं असिस्टेंट लोको पालेट नंदलाल मौर आपके यूटूब में स्वागत करता हूँ मैं आज आप लोगं को जेई जो डिपार्टमेंटल एक्जाम होते हैं उसका कुश्चन अबजेक्टिव टाइप कुश्चन साल्प करा रहा हूँ ये ये पीवे अच्छा लगा तो लाइक सिया सब्सक्राइब तो ता बेल आइकन दबाना मत भूलें आप बेल आइकन दबाएंगे तो आप लोगा नोटिविकेशन आपको तुरंत आपके ही मुबाइल पर पहुंच जाएगा सबसे पहले और मैं कुश्चन नंबर 182 से कुश्चन जिरूर करेंगा कासी आ रहा है कि देखेगा वैलास्ट या और टी वन कशन क्या करें मुश्च वाल के फेशच से गार्ड रेल के सीधे भाकि लंबाई कितनी होती है तो यह होती है नम्बर यह आप्शन सही है कितना है 1825 होता है अठारा सो पचीस इमेम होता है नेस्ट कुश्यन पे चलते हैं 182 नंबर गार्ड रेल के टाप मेन रेल के टाप से अधिक्तम कितना नीचे होता है तो ये जान लिजी एक स्वारी ए आपसा सही है 25 इमेम होता है कितना है 25 इमेम होता है 25 इमेम होता है नेस्ट कुश्यन है वीजी पुलो पर वीजी पुलो पर गार्ड रेल के तिरिच्छे भाग की सीधी लंबाई कितनी होती है तो ये होती है 83 नंबर का कुश्यन है 83 नंबर का वी आपसन सही है बी कितना बी आप्शन सही है बी आप्शन सही है 4875 कितना 4875 एमेम नेस्ट कुश्चन है रेल क्लेस्टर के उपर गाड़ी रोक कर समय सीमा से चलाई जानी चाहिए तो ये 10 के एमपेच से चलाई जाता है ये आप्शन सही है कितना 10 के एमपेच से चलाई जाता है नेस्ट कुश्चन है 85 नमबर का कुश्चन है करा पूल का नेरी छड़ जो हुआ जाता मानसून से पहले किसके द्वारा किया जाता है तो यह आपसर नमबर D सही है किसके ESSC ESSC जो इंचार्ड होता है उसके द्वारा किया जाता है Next question 186 टैनल में दो ट्रॉली धरों के बीज की अधिक्तम दोरी कितनी होती है तो यह होती है 186 तो यह D नमबर कुश्चन सही है D आपसर सही है D आपसर सही है कितना हंडेड हंडेड मीटर होता है Next question ESSC पीवे इंचार्ड द्वारा टैनल का नेचन मांसून के बाद कितनी समय में किया जाएगा तो यह ए आपसर सही है वर्ट्स में वर्ट्स में एक बाद किया जाएगा Next question D EN द्वारा टैनल का नेचन मांसून से पूर कितने समय में किया जाता है 88 का ए आपसर सही है क्या है 88 का ए आपसर सही है एक वन यर्ज में Next question है SWR में नियूंतम बैलास्ट कुशन होता है तो 189 189 का ए कितना है 200 200 एम एम Next question है Machine टैपिंग के लिए नियूंतम साफ बैलास्ट कुशन कितना होता है तो ए आपसर सही है कितना होता है 150 कितना होता है 150 होता है Next question ए आपसर सही था 101 क्यान नभे WR में नियूंतम बैलास्ट कुशन होता है तो B आपसर सही है कितना होता है 250 एम एम कितना होता है 250 एम एम होता है Next question है Next question कि 792 का कुश्यन quietly 40 mm वरगागा चंने पर गिट्टी रुकनी नहीं कि रुकनी चाहिए मालर 44 mm वरगागागा चंनी जो होता है catching पर गिट्टी रुकनी चाहिए तो कितना रुकनी चाहिए लगभग यह होता 102 का में कि अ यह का है ए शालिस से सततर पर्शेंट होना चाहिए नेस्ट कोशन है नेस्ट कोशन है कि एक्सों 326 5 यूर्ग चैने पर अधिक्तम गिट्टी रुकनी चाहिए तो कितना पर्शेंट रुकनी चाहिए यह पूछ रहा है तो तिराननेवे का सी सही है कितना 10% रुकनी चाहिए गिटी जो उसमें छन्ने के बाद में जो रुकती है 10% रुकनी चाहिए Next question है Machine Crust गिटी के लिए 20 mm गुवरगा का छन्ने पर कम से कम गिटी रुकनी चाहिए तो ये C आपसन सही है 98% कितना 98% Next question है Next question क्या कह रहा 95% वैलास्ट मापने के लिए छन्ने का साइज होना चाहिए तो ये होता है 95% नमबर का B आपसन 100 गुडे 70 गुडे 10 तो ये B आपसन सही है B आपसन आपका कितना है 100 गुडे 70 गुडे 10 cm Next question है मैदानी में गिट्टी के चट्टे की निउन्तम उचाई होनी चाहिए 106 गुडे का question D सही है D कितना है एक मीटर कितना होना चाहिए एक मीटर होना चाहिए Next question है पहाडी गिट्टी के चट्टे की निउन्तम उचाई होती है जो पहाडी पर चट्टे लगाए जाते हैं वो कितनी उचाई तक ही लगा सकते हैं तो 197 का 80 सही है 805 mm 0.5 meter कितना हो लगाना चाहिए 0.5 meter तक का Next question क्या है गिट्टी के चट्टे की अधिक्तम उचाई होनी चाहिए तो यह वोजा A options है 2 meter कितना हो चाहिए 2 meter Next question है Next question 2 meter वैलास्ट सप्लाई के सीव एनालिसिस के लिए सेंपल वाक्स का साइज होता है तो कि साइज कितना हो निन्यानिव का भी सही है भी सही है 0.3 गुड़े 0.3 गुड़े 0.3 होता है Next question पर चलते है Next question कहला है वैलास्ट का एवरेशन टेस्ट किस मसीन द्वारा किया जाता है तो 200 का question नमबर A सही है क्या है Last NG list Next question है BG root पर गिट्टी की अधिक्तम साइज होनी चाहिए तो 101 का A आपसन सही है कितना 65 mm होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए तो कितना नहीं होना चाहिए यह आपसन सही है यह नहीं होना चाहिए 1.5 अनपात में एक 1.5 अनपात में नहीं होना चाहिए इस तरह से 202 तक का कुशन समाप्त होए है इसके अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद